कि यह वेरी गुड मॉर्निंग तो आज हम बात करने वाले हैं एक और जी में शैनल डाइवर्सिटी इंडेक्स और पेलियू इवननेश इंडेक्स के बारे में दोनों ही चीजें इंपोटेंट हैं और में लिए टू मार्क्स में कोश्चन पूछा जाता है फोर मार्क्स में न इस वीडियो में हम पढ़ने माद हैं शैनल डाइवर्सिटी इंडेक्स और पेलियू इवननेश इंडेक्स के बारे में जो दोनों में हैं कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है चीजे वहीं रहेंगी आपकी स्पीशिज इवननेश और स्पीशिज रिचनेस के अराउंड ही स सब कुछ आपका रोटेट करेंगा जो टॉपिक्स हैं आगर आपको सिंप्सन डाइवर्सिटी इंडेक्स समझ में आ गया तो यह आपके लिए आराउंड सिर्फ पांस से दस मिनेट ही लगेंगे आपको समझनी होगी तो स्टार्ट करते हैं शैनल डाइवर्सिटी इंडेक की बात कर रहे थे तो वह में सिर्फ सिंप्सन डाइवर्सिटी इंडेक्स हमें सिर्फ इंडेक्स के बारे में बता रहा था यह हमें एक ही जो आपको अलग अलग वन माइनस डी आप उसमें कर रहे थे सिंप्सन डाइवर्सिटी इंडेक्स इसमें ऐसा कुछ नहीं है इसमे वो ये है कि जितनी ज़्यादा species में variability बढ़ेगी means species की diversity बढ़ेगी, richness बढ़ेगी उतनी ही ज़्यादा uncertainty होगी हमें एक या दो random individual को select करने की किसी particular species से अब बहुत सारी एक जार में balls हैं अलग अलग colors की तो हमें ज़्यादा दिक्कत होगी एक color की दो balls उठाने में या ज़्यादा uncertainty होगी तो simple वहीं यहाँ पर इसकी sensor diversity index ने बताया है कि जितनी ज़्यादा species होगी, species richness होगी उतनी ही ज़्यादा uncertainty होगी कि हम randomly कोई दो individual को उठाते हैं तो वो एक ही species से belong करें तो यह sensor diversity index जो है हमारा दोनों चीज़ों बजाता है species evenness और species richness को एक journal चीज है इसमें कि यह information theory के base के उपर है जो आपका वो था वो dominance theory के उपर base था आपका Simpson index और यह Shannon index जो है आपका information theory के उपर base है जो एक और point important formula पर बाद में आएंगे यह पूछा जाता है formula आपका two marks में कि अगर sensor diversity index जिसको mu से denote करते हैं अगर वो बढ़ रहा है तो species evenness और species richness पे क्या effect करता है कोई effect नहीं बढ़ता simple सा effect है अगर वो बढ़ रहा है तो species evenness और species richness भी आपकी increase होगी क्योंकि यह दोनों को ही दिखा रहा है आपकी species evenness और species richness को भी show करता है formula में आपको समझ में आएगा कैसे करता है आपको थोड़ा ध्यान देने की जोरत है अगर आप मेरी पिछली वीडियो दिखेंगे जो Simpson Index और Simpson Diversity Index है वहां पर Confusing है इसमें बिल्कुल Confusing नीए इसमें direct relation है वहां पर Simpson Index का अलग relation है increase decrease के साथ और Simpson Diversity Index का अलग relation तो यहां पर जो है आपका सिधा ही relation है अगर Sand and Diversity Index बढ़ेगा तो आपका Species Richness और Species Evenness दोनों बढ़ेगा फोर्मला क्या है मुसरी नॉट करते हैं स्मेक्षन SI1 है आपका इसमें बाहर जो है आपका एक माइनस का साइन है आपको ध्यान रखने थोड़ा पी ऐलन इंटू और जो यह पी आई है इसका लोग आपने मुल्टिप्लाई करना है सिर्फ जो आपको अगर पी आई आप निकाल लेते हैं यह क्या है आपकी relative abundance है किसी species की कि वो कितनी present है उसकी abundance कितनी है वो पी आई है अगर आप पी आई निकाल लेते हैं तो उसका फिर आपको logarithm लेना और simple multiply करना है आगे आपका negative sign है क्योंकि आप यहां पर जो है लोग ल जाता है इसलिए यहां पर एक बहार जो है आपका negative sign है ताकि इसको positive में convert किया जा सके तो PI कैसे निकालते है small n divided by the capital N और यह sum action का होता है आपका यह sum है and जो आपकी species का number है individual का number है आपके एक particular species का तो यह पिछली वीडियो से ही है Simpson का जो formula पी आई निकाल लेगा वो भी यही square था यहां square नहीं है दोनों जगा तो S क्या है S क्या है आपका total number of species है total number of individual species नहीं है वो L होता है S आपका total number of species है कि species में कितनी species present है आपकी sample में एक है दो है या मैं कहूं कितने color की आपकी बोल्स प्रेज़स है अगर आपकी चार color की बोल्स प्रेज़स है red, blue, black, green तो आपका जो S है वो 4 हो जाएगा अब S color जो 4 color है उनकी कितनी बोल्स प्रेज़स है अगर 20-20 बोल्स चार कलर की प्रेज प्रेज़स तो दो आपका इस और ऑस प्रेज़स है और अ क्या है आपका किसी एक बोल्स पिसे अगर यह आपका अगर एक jar है हम बात करते हैं इसमें चार कलर की different balls है और ब्लैक ब्ल्व एक दियालो ले लेता है तो यह चार कलर की बोल्स है तो S आपका चार हो जाएगा और अगर मैं कहूं, यह जो रेड़ कलर की बॉल्ट है उनका नंभर 20 है, ग्रीन कलर का 20 है, ब्ल्यू कलर का 20 है और यालो कलर का 20 है तो आपका N कितना हो जाएगा, N आपका 80 हो जाएगा, जो यहाँ पर है और किसी एक particular ball की बात करें हम अगर मैं red की बात करूँ तो n मेरा 20 हो जाएगा रहेगा तो pi आप ऐसे निगालेंगे जो 20 वाई 80 हो जाएगा तो इसलिए आपका यह 0 to 1 आएगा तो इसलिए यहाँ पर negative sign है बाद में अगर आप इसका log लेंगे तो यह आपका 0.25 का आपको log लेना पड़ेगा तो यह negative में ही जाएगा तो इसलिए बाहर negative sign है यह example आपको समझ में आगया होगा कि N क्या है और capital N क्या है तो यही एक example था तो यही formula है simple आपसे relation पुछा जाता है कैसे निकालना है यही एक simple सा formula है एक relation पूछा जाता है increase होगा तो evenness और diversity जो आपकी species richness है वो दोनों ही increase होगी S और N में confusion होता था वो मैंने clear करने की कोशिश करी है अब जो second हमारा जो topic है या index है diversity को study करने का उस पर आते है वो आपका है piu evenness index इसमें क्या होता है यह बहुत ही सिंपल है इसमें आपको observe जो आपकी species है observe diversity है वो पता है और जो आपकी measured diversity है total maximum possible diversity है वो पता है observe diversity से मतलब है आपका evenness से और maximum possible diversity से है आपका richness से कि कितनी species present है तो इसको हम जेस के उपर जो एक dash है जिसे हम बार भी कहते है इससे denote करते है observe diversity to the total diversity या हम maximum diversity भी से कह सकते हैं इसका relation important है इस index का तो इसको हम h dash से दिखाते है जो आपका observe diversity है जो हमारी किसी species की एक particular species का जो diversity है number है वो h dash है उसकी abundance है और total diversity है वो h max है वहीं आप jar का example ले सकते है वहीं यहाँ पर same चलेगा और कोई आपको example अलग नहीं है जो आपने observe किया है और जो आपकी total diversity है species evenness to species richness मैं इसे कहूं तो यह गलत नहीं होगा किसी एक particular species की evenness कितनी है abundance कितनी है और जो हमारी total जो species हैं इसकी value भी 0 to 1 होगी value 0 to 1 होगी question कहां से उचा जाता है question यहां से उचा जाता है जे की value अगर कम या जादा होती है तो species richness पे या diversity पे क्या effect पड़ता है simple सा phenomenon है अगर आपको formula service में आ गया है अगर जे की value बढ़ रही है means जो observe diversity है उसकी value बढ़ रही है तो मतलब क्या है evenness बढ़ रही है किसी एक particular species की urbanness बढ़ रही है अगर आपका observed diversity बढ़ रही है या जे की value increase हो रही है अगर जे की value decrease हो रही है तो means आपकी total diversity बढ़ रही है जिसके वज़े से जे की value decrease हो रही है और आपका जो species richness है या total number of species थी वो जादा है तो हम इस से बता सकते हैं इस जगह अगर आप यहां पर species evenness लिखना जाते हैं तो वो भी ठीक है आपको अगर relationship घ्यान रखना है तो इसको आप h' से और species richness जिससे आप असानिक से बता सकते हैं कि relationship कैसे set होगा तो यह denominator में है यह numerator में है यह बढ़ेगा तो directly यह बढ़ेगा और अगर यह बढ़ेगा तो इसका number कब होचाएगा तो यह एक simple सा relationship यहीं से set कर सकते हैं तीन हमने अभी तक diversity index पढ़े हैं Simpson diversity, Simpson diversity index, Shannon diversity index और PDU evenness index बहुत easy सी वीडियो थी आपको असानी से समझ में आ गए होगी Thank you so much, have a good day and stay tuned